दोस्तों, ओला ने अपना आईपीओ लेके आ रहा है, ये तो सभी को पता है। तो रिसेंटली ओला ने अपने आईपीओ को लेकर सेबी में पेपर फाइल किए हैं और इस आईपीओ का एस्टिमेटेड वर्थ 10,000 करोड़ का बताया जा रहा है, जिसके अंदर 5,500 करोड़ के नए शेयर्स इशू किए जा रहे हैं और पुराने 10 शेयर होल्डर्स अपने शेयर्स इस आईपीओ के अंदर सेल कर रहे हैं, जिसके अंदर भाविश अग्रवाल अपना 37% शेयर्स इस आईपीओ में सेल करने वाले हैं। और इस आईपीओ से आने वाली फंडिंग को ओला अपने सेल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में और पुराने डेप्थ को क्लियर करने में, जो भी कर्जा है या रीपेमेंट जो भी है, प्रीपेमेंट, सबको क्लियर करने में इस, और इसके अलावा आर एन डी में इन्वेस्ट करने वाला है। ओला का ये आईपीओ इंडिया की पहली EV कंपनी की आईपीओ होने वाली है। इसके अलावा पूरे 20 साल के बाद एक ऑटोमोबाइल कंपनी की आईपीओ आने जा रही है। 2003 में मारुति सुजुकी ने अपना आईपीओ लेके आया था, उसके बाद अभी ओला अपना आईपीओ लेकर आ रहा है। यहाँ पे फंडिंग की ही बात हो रही है तो एक और कंपनी BluSmart मोबिलिटी, जो कि ओला उबर की जैसे ही टैक्सी शेयरिंग कंपनी है, लेकिन इसके अंदर ओनली Electric Vehicles से ही ऑपरेट किया जाता है। तो ये कंपनी अभी 24 मिलियन यूएस डॉलर का फंड रेस की है सक्सेसफुली। इसके अंदर पुराने इन्वेस्टर बीपी वेंचर और इसके फाउंडर्स ने ही इन्वेस्ट किए हैं। इस फंडिंग को BluSmart Electric Vehicles को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करने वाली है दिल्ली एनसीआर और बेंगलुरु के अंदर। अभी तक ये 5500 Electric Vehicles से ऑपरेट कर रहे थे, इस नंबर को बढ़ाकर 8000 करने वाले हैं अगले साल खत्म होने तक। और इन कारों को चार्ज करने के लिए BluSmart के पास अभी तक 34 सुपर हब्स के अंदर 4000 स्मार्ट EV चार्जर्स अवेलेबल हैं। BluSmart इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया के अंदर ऑपरेट कर रहा है। अभी तक BluSmart 10 मिलियन ट्रिप्स और 330 मिलियन किलोमीटर कंप्लीट कर चुका है इनके Electric Vehicle के जरिए। दोस्तों, फाइनली टाटा ने अपने दो नए EV ओनली शोरूम्स ओपन कर चुका है गुड़गांव में। इन शोरूम के अंदर नए Electric Vehicle को सेल करने के साथ सर्विसिंग भी प्रोवाइड की जा सकती है। इसके अलावा इन शोरूम्स के अंदर रिसेंटली लॉन्च हुई टाटा नेक्सॉन EV, Tiago EV, Tiger EV के साथ पुराने मॉडल्स को भी शोकेस किए गए हैं। और बताया जा रहा है कि टाटा का प्लान है फ्यूचर में इसी तरह के EV शोरूम्स हर सिटी के अंदर ओपन किया जाए। अगर हम इस शोरूम की एक्सपीरियंस की बात की जाए तो टाटा के पुराने शोरूम से कंपैरिजन करेंगे तो काफी नया और काफी यूनिक और काफी प्रीमियम एक्सपीरियंस इन शोरूम के अंदर मिलने वाला है। दोस्तों, इंडिया में 2030 तक हर साल की EV Sales 1 करोड़ तक जाने वाली है और इस EV सेगमेंट की वजह से 5 करोड़ के नए जॉब्स जनरेट होने वाले हैं। और ये बात को यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने बताया है। उसके अलावा इंडिया नंबर 1 बनने वाला है EV मैन्युफैक्चरिंग को लेकर वर्ल्ड में। इसके लिए गवर्नमेंट के लॉजिस्टिक और पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन को EV में शिफ्ट किया जा रहा है और बाकी पुराने आईसी इंजन व्हीकल्स को Electric Vehicle में कन्वर्ट करने के लिए रेट्रोफिटिंग और हाइब्रिड फिटिंग के लिए परमिशन दिए जा रहे हैं। और अभी तक इंडिया में 34.54 लाख की Electric Vehicles की रजिस्टर हो चुकी है।
और मंथ ऑन मंथ और ईयर ऑन ईयर ग्रोथ भी बहुत तेजी से हो रही है Electric Vehicles को लेकर इंडिया में। दोस्तों आथर एनर्जी ने अपना नया मॉडल Ather 450 FX का launch date यहाँ पे कंफर्म कर चुका है। जनवरी 6 तारीख को इसको लॉन्च कर रहे हैं, लेकिन इसकी प्री बुकिंग अभी ओपन है। पच्चीस सौ रुपए देखिए इसकी प्री बुकिंग कर सकते हैं। ये अमाउंट फुल्ली रिफंडेबल भी है, अभी भी बुक कर ले सकते हैं या तो जनवरी 6 तारीख को इसका परफॉर्मेंस, इसका प्राइस टैग देख के भी प्री बुक कर सकते हैं। इसकी जो डिलीवरी है वो मार्च के अंदर शुरू होने वाली है। तो इसी तरह के EV Updates के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।